हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Agni Android mobile phone में आप जो है charging sound and vibration setting को आप जो है इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं। और ये charging sound and vibration setting जो है इनेबल करने के बाद काम कैसे करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको सेटिंग पेज में नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है साउंड का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, साउंड पर आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको साउंड के इस पेज में जो है नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको जो है charging sound and vibration का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। charging sound and vibration, इसके सामने एक बटन दे रखा है, इस बटन को आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये आपकी सेटिंग जो है <clears throat> इनेबल हो जाती है। अब ये सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग काम कैसे करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन के साथ अपने मोबाइल फ़ोन के चार्जर को कनेक्ट करेंगे तो एक साउंड क्रिएट होगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ, मैंने अपने चार्जर को यहाँ पर जो है ले लिया है, ठीक है। अब मैं इसे जो है अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करूँगा तो एक साउंड क्रिएट होगा, ठीक है। इस तरीके से साउंड क्रिएट हो रहा है। अब मैं इसे दोबारा कनेक्ट करता हूँ, ठीक है। कुछ इस तरीके से साउंड क्रिएट करेगा, ठीक है, जब भी आप अपने चार्जर को कनेक्ट करेंगे अपने फ़ोन के साथ। तो ये सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है और साथ ही साथ आपका vibration भी करता है, लेकिन vibration आपके हाथों में महसूस होगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है आप इसे इनेबल करके इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। आपको करना क्या है कि मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको जो है टाइप करना है charging sound and vibration, जो सेटिंग का नेम है वो आपको पूरा का पूरा यहाँ पर जो है टाइप कर देना है। तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होगा तो इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर इससे होता क्या है कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को जो है हाईलाइट करके दिखाता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।